Hello friends, मैं हूं प्रशांत। अगर आपके भी घर में शौचालय नहीं बना है तो सरकार द्वारा दिए जाने वाली बारह हज़ार राशि का लाभ पाने के लिए आपको किस तरीके से फॉर्म को online apply करना है उसी का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं। मोबाइल के माध्यम से आप खुद से जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपके पास तीन डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जिसमें से पहला है आपके घर की फ़ोटो, दूसरा है आपकी आधार की फ़ोटो और तीसरा है आपके बैंक पासबुक की फ़ोटो, जिसमें छः छः हज़ार की दो किस्त आपके अकाउंट में भेजी जाएगी। तो फ्रेंड्स, जो फ़ोटो अपलोड करने का साइज है वो बीस के बी तक है मैक्सिमम, और इसमें जो घर की फ़ोटो होगी वो जे पी जी फॉर्म में होगी और जो आधार और बैंक पासबुक की फ़ोटो होगी वो पी डी एफ फॉर्म में होगी। तो पी डी एफ फॉर्म में और जे पी जी फॉर्म में कन्वर्ट करने का प्रोसेस अगर आप देखना चाहते हैं तो उस वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर देख के जो है आप आसानी से फ़ोटो को कन्वर्ट कर सकते हैं पी डी एफ में और उसकी साइज कम कर सकते हैं।
अब आपको क्रोम में सर्च करना होगा panchayat dot U P dot N I C. Open करते हैं तो फर्स्ट इंटरफेस आता है panchayat raj dot U P dot N I C dot in. आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। इसकी डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ पे साइड में स्क्रॉल करके कट पे क्लिक कर देना होगा, यहाँ से ये कट हो जाएगा। अब उसी के बाद यहाँ पे महत्वपूर्ण लिंक, यहाँ पे कई ऑप्शन आपको शो हो जाते हैं। तो पहला ऑप्शन शो होगा ग्राम प्रधान द्वारा पंचायत भवन अंतरिक्ष स्थित व्यक्तिगत शौचालय की मांग हेतु आवेदन। ये न्यू अभी ब्लिंक कर रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। अब इस तरह का पेज ओपन होगा, आपको यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे डेस्कटॉप मोड पे कन्वर्ट कर लेना होगा।
देन यहाँ पे ऊपर तीन ऑप्शन आपको शो हो जाता है, पंचायत भवन का, अंत्येष्टि स्थल का और व्यक्तिगत शौचालय का। तो यहाँ पे आपको व्यक्तिगत शौचालय पे क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ से आपको अपना जनपद सेलेक्ट कर लेना होगा, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। ब्लॉक पंचायत पे क्लिक करके यहाँ से आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर देना होगा। उसके बाद ग्राम पंचायत यहाँ से आपको अपना सेलेक्ट कर लेना होगा, जो भी आपकी ग्राम पंचायत होगी। देन उसके बाद यहाँ पे आपको अपना राजस्व ग्राम, जो आपका गांव का नाम होगा, यहाँ पे इंटर कर देना होगा। आवेदक की श्रेणी यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका राशन कार्ड होगा A P L B P L यहाँ से आप सेलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद जिसके नाम से अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा आवेदक के नाम में। उसके बाद आवेदक के पिता या पति का नाम यहाँ पे इंटर कीजिएगा। अब उसके बाद यहाँ पे आता है मोबाइल नंबर, जिसका अप्लाई कर रहे हैं उसका आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पे उसका आधार नंबर इंटर कर देना होगा। अब यहाँ पे आता है उसके Bank account नंबर, उसका Bank account नंबर यहाँ पे आपको इंटर कर देना होगा। और बैंक के नाम में जैसे कि अगर एसबीआई में है तो यहाँ पे एसबीआई लिख देना होगा, बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो यहाँ पे लिख देना, बैंक का नाम है वो बस बैंक का नाम लिख देना होगा जिसमें उसका अकाउंट होगा। उसके बाद उस बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पे आपको इंटर कर देना होगा। अगर आपको आईएफएससी कोड नहीं पता है तो गूगल में सर्च कीजिएगा, जो भी बैंक में उनका खाता है, जहाँ पे बैंक है वो सर्च करेंगे तो आईएफएससी कोड उसका आ जाएगा, या तो पासबुक में क्लियरली लिखा होता है फर्स्ट पेज पे, उसको देख के आपको आईएफएससी कोड यहाँ पे इंटर कर देना होगा। और आवेदक के घर की एक फ़ोटो यहाँ पे इंटर कर देनी होगी और उसका आधार कार्ड की फ़ोटो यहाँ पे इंटर कर देनी होगी। आधार कार्ड के फ्रंट और बैक दोनों साइज की फ़ोटो को जो है मर्ज करके यहाँ पे अपलोड कर देना होगा। आवेदक के बैंक के पासबुक की फ़ोटो यहाँ पे अपलोड, तीन फ़ोटो आपको यहाँ पे देनी होगी।
तीनों फ़ोटो की साइज़ जो होगी वो 20 के से कम तक की होनी चाहिए। फ़ोटो की साइज़ कैसे कम की जाती है अगर आपको नहीं पता है तो उस वीडियो की लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या तो एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी।
होगा जैसे कि मैंने बताया, जो आवेदक के घर की फ़ोटो होगी वो जेपीजी फॉर्म में होगी और आधार कार्ड और बैंक की पासबुक की दोनों की फ़ोटो जो होगी पीडीएफ फॉर्म में आपको कन्वर्ट कर लेना होगा। इस तरीके से आपको फिल कर लेना होगा। यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा जो घर की फ़ोटो होगी वो जेपीजी फॉर्म में होगी और आधार कार्ड और बैंक के पासबुक ये दोनों की जो फ़ोटो होगी वो पीडीएफ फॉर्म में आपको कन्वर्ट कर लेना होगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा है। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना होगा।
तो इस तरीके से आप अपने फॉर्म को online apply कर सकते हैं। इसमें कोई भी रेफरेंस नंबर या टोकन नंबर जनरेट नहीं होता है, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो या अदर टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो हमसे comment करके बोल सकते हैं। Instagram की आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।